हे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी क्या निया और काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो में और आज के इस वीडियो में हम अन्बॉक्स करने वले शाओमी का न्यूली लॉंच प्रड़क्ट अक्चुली वह प्रड़क्ट लॉंच भी नहीं हुआ है क्राउड फंडिंग में मैंने उसे पॉचेस किया था जो है मी इलेक्टरिक टूथब्रश और गैस कुछ एक दो दिन पहले ही मुझे यह डिलिवर हो चुका है और गैस यह रहा उसका रीटिल पैकेजिंग यह है मी इलेक्टरिक टूथब्रश T300 काफी बड़ा सा नाम है तो इसकी अन्बोक्सिंग और देखते हैं क्या यह वर्थ है इस प्राइज में क्राउड फंडिंग में मैंने से पॉच्स किया है 1,299 रूपीज की प्राइज मैं तो अभी हम करते हैं इसकी अन्बोक्सिंग So guys, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आगी की तरफ आपको देखने मिलते हो, इसके ब्रांडिंग, मी, इलेक्रिक, टूथब्रश, T300, कुछ उसके स्पेसिफिकेशन आपको देखने मिलते हैं, नीची की तरफ आपको देखने मिलते हैं, वो अक्चुल ब्रश, पीचे की तरफ आज यूजल, कॉन्टिटी, मैनुफेक्चरिंग, वारंटी, सारी इंफरमेशन आपको देखने मिलेगी, तो अभी हम करते हैं, इसकी अन्बोक्सिंग, तो जैसे हम इसे अन्बोक्स करते हैं, यहाँ पर अंदर की तरफ आपको देखने मिलता है, वो टूद ब्रश, काफी बल्की लग रहा है मुझे, हाला कि इसके अंदर बैटरी भी है, फिर हम इससे रिमूफ करते है, यहाँ पर अंदर की तरफ आपको देखने मिलता है, यूजर मैनुवल, तो ब्रश को कैसे यूज करना उसका यूजर मैनुवल है, और उसके अलावा य टिप, तो इसे भी हम रेमूफ करते हैं, यहाँ पर, आपको देखने मिलते कुछ रिंग्स, यहाँ पर दो रिंग्स उन्होंने दिये है, मतलब दो रिंग्स, इंडिकेट करते हैं कि कौन सा ब्रश किसका है, तो आपको बस रिंग प्लेस करना है, तो आप डिफ्रेंशेट कर सकते हो कौन सा, क्योंकि अगर मि के ब्रश, चार पाज लोगों ने घर पर खरीद लिये, तो डिफ्रेंशेट नहीं कर बाएंगे किसका कौन सा ब्रश है, उसके यहाँ पर उन्होंने रिंग्स दिये है, और उसके अलावा, यहाँ पर, आपको देखने मिलता है, एक चार अजाएक चारइब आपको प्लेश करना है, ऊफर बास लेख करना है, और यहाँ पर फ्लेश करना यह अपरे बटन हो आप और जैसे नहीं के एक चुछ लू पर ख्लिक करते हैं, आप सुन सकते हो वाइइशन सावन रहता है, और यहाँ यह पर फ़्रस रिंख से अए ने ख कोई rotating motion वगर ऐसा कुछ भी नहीं है और यह जो second mode है यह है थोड़ा जादा vibration वाला mode और वापिस हम प्रेस करते हैं तो यह completely turn off हो जाता है वापिस हम इसे turn on करते है डबल प्रेस करने पर मतलब प्रेस करके रखना है तो आप देख सकते हैं यह pause हो चुका है वापिस आप प्रे charging point नीचे की तरफ तो कुछ इस तरीके से बस आपको remove करना है और यहां पर आपको देखने मिलता है टाइप सी charging point टाइप सी केबल की हेल्प से आप इसे चार्ज कर सकते हो प्लस यहां पर नीचे की तरफ आपको देखने मिलता है जो रिम का मैंने आपको बताया था तो सब्सक्राइब कर पाएंगे तो इस बस यही था यह ब्रश प्रैक्टिकली स्पीकिंग गाइस यूजलेस ब्रश है ऐसा है शामी ने यूजलेस प्रोड़क यहां पर डिजाइन किया क्योंकि यही सेम ब्रश चाइना में अगर आप वहां से मंगाते हो अली एक्सप्रेस से तो उसमें आपको देखने मिलते है application connectivity आप के साथ connect होता है यह ब्रश आप के साथने कल złो और इसमें बस आपको एक इन्हों मै representing me इस यह Type-C port उन्होंने दिया है यहां पर बहुत ही बढ़िया बात है चलो आजकल Type-C सभी लोग यूज कर रहे है इसमें आपको मतलब Act Connectivity चलो उसको बाजू में रखते हैं यहां पर सिर्फ एक vibration feedback देखने मतले है that's it मतलब सिर्फ यह जो ब्रश है वाइट हो रहा है that's it और वो तो Oral-B का brand है Oral-B तो famous ही है सिफ toothbrush के लिए शाओमी toothbrush के लिए famous नहीं है so guys मैं यही suggest करूँगा अगर जो प्रोड़क आप चाइना में दे रहे हो with app connectivity वही प्रोड़क इंडिया में दिया करो with app connectivity और गैस इस ब्रश अगर यह शाओमी से expect कर रहे है तो यह 1000 के नीचे होना चाहिए था ना की 1299 और गैस 1299 में मैं ने crowdfunding में purchase किया है crowdfunding में हर एक प्रोड़क सस्ता ही होता है पता नहीं इसकी pricing कितनी होने वाली है या फिर अगर 1200 99 भी रहेगी तो भी काफी expensive है तो बस यही suggest करूंगा शाओमी को जो प्रोड़क आप चाइना में डिजाइन कर रहे हो similar product similar features के साथ यहां पर launch करो और इस मैं तो बोलूँगा useless product है अगर tip की बात करें गाइस यह जो tip है यह tip भी आपको change करना पड़ेगा बट अगर यह out of stock रहेगा तो brush करना छोड़ दो ऐसा है क्योंकि यह out of stock रहता है mostly time में का और in case अभी crowdfunding में मैं से start कर रहो use करने के लिए और crowdfunding से लेके नॉर्मल सेल के लिए उनको अगर time लगते और तब तक यह मेरा tip खराब हो जाता है तो मैं क्या करूँ ब्रश करना छोड़ दूँ तो गाइस यह सारी फैक्टर्स उन्होंने मतलब रखने चाहिए दिमाग में कोई भी product launch करने से पहले मेरे हिसाब से तो काफी ठीक टाक सा यह product है इस price range में अगर किसी को purchase करना है कि मैं मेस के brush से brush कर रहा हूँ तो purchase कीजिए मैं तो suggest नहीं करूँगा इसे purchase करने के लिए और guys बस यही था आज का यह वीडियो अभी मैने तो खरीद है तो मैं इसे use तो करूँगा क्योंकि पैसे तो वैश्टी हो गया मैसे मेरे शो गैस बस यही था आज का यह वीडियो लिंक में इसकी description में नहीं देने वाला मत करो purchase और मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद